पूरे देश में लागू हो जाएंगे आईपीसी अब भारती न्याय सहीता के तौर पर जाना चाहेगा सी आरपीसी अब भारती नागरिक सुरक्षा सहीता होगी और अब एविडेंस एक्ट भारती स्ताक्ष अधियम होगा इन कानूनों के लागू होने के साथ ही इन में शामिल धाराओं का सीरियल नंबर भी बदला जाएगा भारती दंड सहीता में 511 धाराएं थी लेकिन भारती न्याय सहीता में 358 धाराएं ही रह गई है सैंशोधन के जरिये इसमें 20 नए अपराद शामिल किये गए हैं तो 33 अपराधों में सजा बढ़ाई गई है वहीं स्तियार पीसी की 484 धाराओं के बदले भारती नागरिक सुरक्षा सहीता में 531 धाराएं रखी गई है नए कानून में 177 बदलाव किये गए हैं जबकि 9 नए धाराएं और 49 उपधाराएं जोड़ी गई हैं वहीं नए भारती साक्ष अधिनियम में भी बदलाव किये गए इसमें 177 नियम कानून तैक किये गए हैं 24 कानून बदले गए हैं संग प्रमुक मोहन भागवत वरण से पहुचे कल संग भवन में आयजवित शाखा में शामिल होंगे और फिर गाज़ेपूर में परमवीर चुक्र विजेता वीर अब्दुल हमीती गाउं धामो पुर्शाएंगे वीर अब्दुल हमीत के जीवन पर उनके बेटे के लिखे किताब मेरे पापा परमफीर का विमोचन करेंगे मुहन भागवत धामो पुर्शाएंगे और संत भवानी नंदन यदी महराज से आश्रवात लेंगे करनावश में बन रहे रोमा इसमारक का मंतरी असीम अरून ने निरेक्शन किया रोमा इसमारक और मुक्ताकाशी मंच की निर्माण में देरी पर नाराज की जाहिर की तीन महीने में काम पूरा करनी की नड़ेश दिये रोमा समुदाय की याद में मंतरी असीम अरून ने एक समारक बनवाने का काम शुरू करवाया था यूपीटी परिसर में बन रहे रोमा समारक का काम मई में पूरा होना था लेकिन अभी तक 60 फीज़ी काम ही पूरा हो सका है उनके समरन के लिए उनकी याद के लिए ये समारक यहां पर तयार हो रहा है इसमें बीच में चक्र होगा जो रोमा समुदाय का घर माना जाता है जो उनकी गाड़ी होती है वैगन बोलते हैं उसको उसके ये चक्र का प्रतिबिम है जो रोमा समुदाय का जंडा है उसके बी इस मंच में लाइट सावन सारी उजस्ता होगी ताकि कर्णाज के हमारे विवासाथी यह संस्क्रती में जोगी रूची रखें वो अपने कारिक्रम यहां पर आके बहुत ही कम तर्चे में कर पाएंगे और कर्णाज वासी उसका आनका